सूपरभात बच्चों, आज हम हिंदी विश्य के वक्के विचार टोपिक पर डिस्कस करेंगे, वक्के विचार पढ़ेंगे, सबसे पहले मैं बताना चाहूंगे आपको कि वक्के होता क्या है, आपने पहले भी पढ़ा है, कई वार बताया जा चुका है कि वक्के होता क्या ह शब्दों का सार्थक समू को ही वक्य कहते हैं इसके बाद हमारे आते हैं वक्य के अंग वक्य के अंग वक्य की दो अंग होते हैं पहला अंग होता है वक्य का उद्दिश उद्दिश और विधे हमारे ये वाक्य की दो अंग है पहला उद्देश्य हो और दूसरा विधे है अब उद्देश्य क्या होता है वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है वो उद्देश्य होता है और उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है वो विधे होता है ये हमारे उदिश्य और विदे है जैसे एक उधान लेते हैं जैसे रमां खेलती है इसमें रमां क्या है उदिश्य है और खेलती है विधे है अब हमारा जो मेन टोपिक है वो है वाक्य भेद वाक्य भेद और यह जो वाक्य भेद हैं यह हमारे रश्णा की द्रस्टी से पहले हम रश्णा की द्रस्टी से वाक्य भेद करेंगे उसके बाद हम अर्थ की द्रस्टी से वाक्य भेद करेंगे रश्णा की द्रस्टी से वाक्य की तीन भेद होते हैं कितने भी दोते हैं रिश्माई की द्रस्ची से वाक्य की तीन सबसे पहले आता है हमारा सरल वाक्य फिर आता है हमारा सयुक्त वाक्य और फिर आता है हमारा मिश्रित वाक्य मिश्रित वाक्य को हम मिश्र वाक्य भी बोलते हैं तो सबसे पहले सरल वाक्य क्या होता है ऐसा वाक्य जिसमें सामान्मे रूप से एक ही उद्धिश है तथा एक ही विधे का प्रियोग किया जाता है वो होता है सरल वाक्य जैसे हमें कुधान लेते हैं अच्छे बालक पढ़ा करते हैं यह हमारा एक उधारन है अच्छे बालक पढ़ा करते हैं इसमें उद्धिश्य क्या है अच्छे बालक और पढ़ा करते हैं क्या है विधे ये हमारा विधे है और ये हमारा उद्धिश्य है फिर आता है हमारा संयुक्त वाक्य अगला क्या है संयुक्त वाक्य जिस वाक्य में दो या दो से अधिक वाक्य जिस वाक्य में दो या दो से अधिक वाक्य या वाक्यांसों को किसी समुच्य बोधक द्वारा जोड़ा जाता है किसकी द्वारा जोड़ा जाता है समुच्य बोधक ध्यान दीजी ये वाक्य किस से जुड़ते हैं समुच्य बोधक से यानि दो वाक्यों को हम समुच्य बोधक से जोड़ते हैं जैसे मोहन पढ़ा रहा है ये एक वाख्य है हमारा और मोहिनी पढ़ रही है ये हमारा अलग वाख्य है और ये हमारा अलग वाख्य है लेकिन ये दोनों एक वाक्य किस से वे ये दोनों एक वाक्य कैसे बने किस ने जोड़ा इन दोनों वाक्यों को आउर ने आउर क्या है यहाँ पर समुच्य बोधत तो ये क्या हुआ ये हमारा सैंत वाक्य हुआ उसके बाद हमारा आता है मिश्र वाक्य फिर हमारा मिश्र वाक अब हमने सरल वाक्य कर लिए तीसरा हमारा मिश्रित या मिश्र वाक्य है जिस वाक्य में एक वाक्य प्रधान होता है और अन्य वाक्य उस पर आश्रित होते हैं उन्हें मिश्र वाक्य कहा जाता है यह हमारे तीन थे रस्ना की द्रस्टी से वाक्य भेद अब हमारे आते हैं अ देती हूं पहला है हमारा साधारण वाक्य दूसरा अच्छा इस तो साधारण वाक्य है इसे हम विधान वाचक वाक्य भी कहते हैं दूसरा हमारा इच्छा वाचक वाक्य है इच्छा वाचक फिर आता है हमारा प्रिशन वाचक वाक्य है फिर है निशेद वाचक निशेद वाचक या नकारात्मक इसे हम निशेद आत्मक नकारात्मक और निशेद वाचक भी बोलते हैं फिर आता है हमारा विश्मयादी बोधक वाक्य फिर आता है संदेह वाचक वाक्य उसके बाद हमारा आग्या वाचक वाक्य आता है फिर हमारा संदेह वाचक वाक्य आता है संदेह वाचक वाक्य यह हमारे वाक्य की 8 बेड आते हैं जो अर्थ की द्रस्टी से होते हैं इन पर हम कल डिस्कस करेंगी कहले हम वाक्य की रश्चना की द्रस्टी से तीन भेद हैं इनको दोराएंगे वाक्य क्या होता है वाक्य के अंग कौन-कौन से होते हैं उद्धिश्य और विधय एक बार दोराएंगे आज के लिए हमारा यही है इस भेद का हम इस भाग का रिवीजिन करेंगे उसके बाद बाकी कारी हम कल करेंगे